Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं आपको स्किन की खूबसूरती को बढ़ाने के लिए ऐसा प्रोडक्ट्स बताने जा रही हूँ जो ना केवल चेहरे पर लगाने से बल्कि खाने से भी आपकी स्किन को खूबसूरत बनाएगा, और वो है आपकी रसोई में पाया जाने वाला टमाटर। यह केवल खाने के लिए नहीं बल्कि नेचुरल प्रोडक्ट भी है। टमाटर में फाइबर, कार्बोहाइड्रेट्स, पोटेशियम और आयरन भरपूर होता है। साथ ही इसमें एक ऐसा तत्व होता है जो एंटीऑक्सीडेंट्स होने के साथ स्किन टोन को भी बेहतर बनाता है, और वो तत्व लाइकोपीन होता है। फ्रेंड्स, यदि आपने मेरे सेहत और स्वास्थ्य चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट नई नई जानकारियाँ मिलती रहें। आइए अब जानते हैं स्किन के लिए टमाटर का इस्तेमाल कैसे करना है। टमाटर और शहद। टमाटर के रस का इस्तेमाल शहद के साथ करने से खूबसूरती को बढ़ाने और चेहरे पर ग्लो लाने में हेल्प मिलती है। दो चम्मच टमाटर के रस में हाफ चम्मच शहद मिलाकर अच्छे से मिला लें। इसके बाद इस पेस्ट को अपने चेहरे पर लगा लें और 20 मिनट के लिए छोड़ दें। आप चाहें तो दो से तीन मिनट के लिए मसाज भी कर सकते हैं। थोड़े ही दिनों के इस्तेमाल से चेहरे पर ग्लो आ जाएगा। सेकंड है टमाटर और नींबू। नींबू में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स और टमाटर के गुण मिलकर चेहरे की खूबसूरती को बढ़ाने में हेल्प करते हैं। एक चम्मच टमाटर के रस में कुछ बूंदें नींबू के रस की मिलाएं। उसके बाद इसे अपने चेहरे पर अच्छे से लगाएं, खासकर जहां ज़्यादा काला है। इसके बाद 20 मिनट बाद चेहरे को ठंडे पानी से धो लें। साथ ही यह डार्क सर्कल्स की समस्या को ख़त्म करने में भी हेल्प करता है। नियमित रूप से ऐसा करने से स्किन टोन को बेहतर होने में हेल्प मिलती है। थर्ड है टमाटर और दही। गर्मियों में धूप के कारण स्किन काली पड़ने लगती है, जिसके कारण त्वचा अपनी रंगत खो देती है। इस परेशानी से राहत पाने के लिए एक कप दही में एक टमाटर डालकर अच्छे से पीस लें और इसे अपने चेहरे पर लगा लें और सूखने के बाद चेहरे को ठंडे पानी से धो लें। ऐसा करने से स्किन का कालापन दूर होगा, साथ ही चेहरे में चमक भी आएगी। हमारा फोर्थ है टमाटर और खीरा। टमाटर का इस्तेमाल खीरे के साथ करने से चेहरे की खूबसूरती बढ़ने के साथ साथ तेलीय त्वचा की समस्या से भी निजात मिलती है। दो चम्मच टमाटर के रस में दो चम्मच खीरे का रस मिलाकर चेहरे पर लगा लें और 15 मिनट बाद चेहरे को धो लें। ऐसा हर रोज रात को सोने से पहले करें। इस पैक से तेलीय त्वचा से छुटकारा मिलने के साथ साथ त्वचा को खूबसूरत बनने में भी हेल्प मिलेगी। हमारा फिफ्थ है टमाटर के रस को चीनी के साथ मिलाकर लगाने से स्किन के लिए स्क्रब का काम करता है, जो चेहरे की डेड सेल्स को हटाकर स्किन को बेहतर बनाने में हेल्प करता है। दो चम्मच टमाटर के रस में थोड़ी सी चीनी मिलाकर चेहरे पर मसाज करें और 10 मिनट बाद चेहरे को धो लें। ऐसा करने से त्वचा खूबसूरत और कोमल बनती है। इन सब के अलावा यदि आप नियमित रूप से केवल टमाटर के रस से चेहरे की मसाज करते हैं तब भी आपकी स्किन साफ, मुलायम और चमकदार बनी रहेगी। फ्रेंड्स, ये थे स्किन के लिए टमाटर को इस्तेमाल करने के तरीके। यदि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching my video.